फ्रेंड्स देखिए दोस्तों, हमारे पास जो मोबाइल है वो itel company का है, it5611। और दोस्तों इस मोबाइल के अंदर जो प्रॉब्लम है वो चार्जिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम है। और आज के इस वीडियो के माध्यम से हम जानने की कोशिश करेंगे, क्योंकि इस मोबाइल के अंदर ये वाला जो प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा आता है। तो आज हम इसका सॉल्यूशन देखिए दोस्तों, ये जो बैटरी डिस्चार्ज बता रहा है, हम जब इसको कनेक्ट करेंगे तो वो ये चार्जिंग शो भी करेगा, लेकिन शो करने के बावजूद भी इसका जो चार्जिंग है परसेंटेज वो बढ़ता नहीं। तो इसके अंदर एक्चुअली fake charging का प्रॉब्लम है कि चार्जिंग दिखाता लेकिन चार्ज होता नहीं। तो आज के इस वीडियो में हम इसका सॉल्यूशन करेंगे और इसका बिल्कुल शॉर्ट सॉल्यूशन करेंगे। तो सबसे पहले हमको करना है मोबाइल को ओपन कर लेने। दोस्तों इसके अंदर एक्चुअली ये वाली जो प्रॉब्लम है बहुत ज़्यादा आती है, चार्जिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम itel में बहुत ज़्यादा आती है। तो हम इसका सॉल्यूशन किस तरीके से करेंगे, देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये चार्जिंग सॉकेट भी ऑलरेडी पहले कहीं बदला हुआ नज़र आ रहा है, चार्जिंग सॉकेट भी डाल दिया है, लेकिन उसके बावजूद भी चार्जिंग शो कर रहा है सिर्फ और सिर्फ, लेकिन यहाँ पे <clears throat> charge नहीं कर रहा बैटरी को। ये जो डिपार्टमेंट है इसका पूरा का पूरा आप देखिए, यहाँ पे चार्जिंग से रिलेटेड डिपार्टमेंट है, ये आईसी है, चार्जिंग आईसी। लेकिन दोस्तों इसके जो पार्ट्स होते हैं वो बहुत सी बार मिलते नहीं हैं, ऐसी कंडीशन में बहुत सी बार सही तरीके से लगता नहीं है, तो चेंज करने में हो सकता है मोबाइल डेड भी हो जाते हैं। तो हम इसका जो सॉल्यूशन करेंगे वो एक्चुअली शॉर्ट डाइवर्ट से करेंगे। तो हम इसका सॉल्यूशन डाइवर्ट से करेंगे, लेकिन डाइवर्ट को आप कहाँ लगाना और कौन सी वैल्यू का डाइवर्ट हमको लगाना है वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे और क्यों लगाना है वो। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं यहाँ पे कि अगर ऐसी कंडीशन आती है तो आपको किस तरीके से पता लगाना है कि fake charging का प्रॉब्लम है या नहीं है। देखिए दोस्तों, ये जब आप इसको कनेक्ट करेंगे डीसी मशीन पे, और डीसी मशीन पे कनेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये चार्जिंग ज़रूर शो कर रहा है, लेकिन जब हम डीसी मशीन पे देखेंगे तो डीसी मशीन पे जो इसका वोल्टेज जो चल रहा है वो सिर्फ इतना ही चलेगा। अगर एसी कंडीशन आती है तो आप समझ लेना कि fake charging का प्रॉब्लम है, क्योंकि शो ज़रूर करेगा लेकिन चार्ज नहीं कर रहा है। तो हमको क्या करना, हमने डाइवर्ट को भी बना के रखा है। ये देखिए दोस्तों, हमारे पास में डाइवर्ट बना हुआ है, बना के इसलिए रखा हुआ है क्योंकि हम सीधे सॉल्यूशन की बात करेंगे। हमने टैपिंग लगाया हुआ, ये देखिए ये डाइवर्ट है। ठीक है दोस्तों, अब इस डाइवर्ट को अच्छे से हमने टैपिंग इसलिए किया क्योंकि कहीं शॉर्ट ना हो, आपको भी अच्छे से ही करना है। देखिए दोस्तों, एक चीज़ मैं और आपको बता देता हूँ, यहाँ पे आपको मीटर जो है आपका मल्टीमीटर, उससे भी आप एक बार इसको चेक कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे भाइयों के पास में शायद डीसी मशीन नहीं होती है। तो 20 की रेंज पे रखना आपको, और 20 की रेंज पे रखते हुए आपको इसकी कंटिन्यूटी देखनी। देखिए ये 2 पॉइंट प्लस इसका वोल्टेज आ रहा है, लेकिन यहाँ पे इसको बैटरी को चार्ज नहीं कर रहा है। तो हम क्या करेंगे, ये जो डाइवर्ट है हमारा, मैं आपको एग्जैक्टली बता दूंगा कि डाइवर्ट हमको कहाँ पे लगाना और क्यों लगाना है। जंपर को लगा दिया है थोड़ा, लेकिन जंपर लगा दिया, लेकिन हम जंपर लगाने के बाद में डाइवर्ट लगाने के बाद सबसे पहले तो हम इसका वोल्टेज को चेक करते हैं, जो पहले 2 पॉइंट आ रहा था, अब ये देखिए 20 की रेंज पे हमारा मीटर है। इसको अगर हम चेक करेंगे तो देखिए 4.69 के करीब ये वोल्टेज आ रहा है। अब यहाँ पे हम एक बार इसको डीसी मशीन पे देख लेते हैं, जो पहले सिर्फ कुछ वोल्टेज आ रहा था, लेकिन अब इसमें क्या आता है हम वो भी देख लेते हैं। ये डीसी मशीन को हम इसको एक बार लगाएंगे, मैं आपको थोड़ा सा कुछ दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो पहले ये जो वोल्टेज आ रहा था, देखिए ये हिल गया है, एक सेकंड, थोड़ा सा ये हिल गया है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये वोल्टेज 4.1 और 2 के करीब, इसका मतलब ये है कि ये सॉल्यूशन हमारा हो चुका और ये अब fake charging का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका है। लेकिन हमने ये जंपर यहाँ पे क्यों लगाया मैं आपको बता देता हूँ ज़रा। देखिए दोस्तों, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दे इस चीज़ पे। देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो आपका चार्जिंग सॉकेट लगा हुआ है, चार्जिंग सॉकेट का ये वाला, इसमें से एक प्लस होता है और एक माइनस होता है। अभी यहाँ से जो प्लस निकलता है वो सीधा आपके we charge पे जाता है, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं।
जब आप इस पत्ते को हटाएंगे तो देखिए दोस्तों, we charge जहाँ भी लिखा होता है वहाँ सीधी इसकी सप्लाई होती है। ठीक है दोस्तों, तो आप यहाँ से भी जंपर बना सकते हैं, लेकिन इसका जो सीधा कनेक्शन होता है वो यहाँ पे ये जो आपको ये कैपेसिटर दिख रहा है, ये कैपेसिटर का ये वाले सिरे पे सीधा we charge का कनेक्शन है और ये वी बेट है। वी बेट मतलब बैटरी का प्लस, ये जो बैटरी होता है इसका प्लस, यहाँ पे इसका कनेक्शन होता है, यहाँ यहीं पे जंपर लगा के इसका सॉल्यूशन कर सकते हैं। दूसरी चीज़ दोस्तों कि अब ये डाइवर्ट कौन सा है और हम कहाँ पे लगाना। देखिए ये डाइवर्ट ये है और जो इसका नंबर होता है 4148, मतलब 4148 का ये डाइवर्ट है। ये डाइवर्ट है देखिए दोस्तों 4841 का, ये आपके सामने पड़ा हुआ। अब इस डाइवर्ट को लगाना कैसे आपको, ये वाला जो रेड वाला सीरा जो होता है वो अपने यहाँ पे चार्जिंग सॉकेट के प्लस से लगता है और ये ब्लैक वाला जो सीरा होता है वो बैटरी कनेक्टर के प्लस पे लगता है। ठीक है दोस्तों, आप चाहे तो जंपर यहाँ से भी ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे लगा देना क्योंकि ये पास में ही आसानी हो जाती और अच्छे से इसको टैपिंग करें और टैपिंग करने के बाद में आप इसको यूज़ करें। मैं आपको एक बार इसकी बैटरी जो चार्ज हो रही कि नहीं हो रही है हम आपको वो भी इसमें बता देते हैं कि बैटरी को आप चार्ज करेगा या नहीं करेगा। ये देखिए, हमने अब ये डाइवर्ट लगाने के बाद में ये बैटरी को कनेक्ट किया, अभी बैटरी चार्ज हो रही। अब ये फेक चार्जिंग का प्रॉब्लम इसका सॉल्व हो जाएगा क्योंकि इसमें वोल्टेज जो 4 पॉइंट के करीब करीब आ चुका है। तो दोस्तों इस कमेंट्स कर सकते और वीडियो अच्छी लगती है तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you दोस्तों, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।